नमस्कार मेरे भाइयों, मेरे दोस्तों, एक बार फिर से मैं आप सभी को तहे दिल से स्वागत करता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी अच्छे होंगे, तंदुरुस्त होंगे अपने लाइफ में। आप लोगों का जो है लगातार कमेंट आ रहा था कि भैया कुछ प्रश्न करवा दीजिए, सेमेस्टर टू और फोर का एग्जाम आने वाला है, तो इसीलिए हमने जो है आप लोगों के लिए कुछ प्रश्नों को लेकर आया हुआ हूँ। आप अगर मेरे पुराने स्टूडेंट हो तो आपको पता है मेरा पढ़ाने का तरीका। आप अगर नए स्टूडेंट हो तो मैं आपको ज़्यादा कुछ नहीं कहूँगा, आप इस प्रश्न को पढ़िए, उसके बाद आपको खुद यकीन हो जाएगा कि सारा प्रश्न जो है यहीं से पढ़ना चाहिए। तो चलिए बिना देर किए आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न है, दिल्ली सल्तनत का पतन के कारणों का विवेचन करें। आपको पूछा गया है कि दिल्ली सल्तनत के पतन के पीछे क्या कारण था। दिल्ली सल्तनत के पतन के पीछे क्या कारण था, इसके एक कारण नहीं थे बल्कि कई कारण था जो हम लोग बिल्कुल आसान शब्दों में जानने वाले हैं। सबसे पहले आपको परिचय देना है। दिल्ली सल्तनत भारत में एक मुस्लिम साम्राज्य था। इसकी स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी, जो मोहम्मद गौरी का गुलाम था। दिल्ली सल्तनत जो है बेसिकली एक मुस्लिम साम्राज्य था, जिसकी स्थापना किसने की थी, तो दिल्ली सल्तनत की स्थापना कुतुबुद्दीन ऐबक ने की थी। और कुतुबुद्दीन ऐबक जो है एक गुलाम था। किसका गुलाम था? मोहम्मद गौरी का गुलाम था। इसीलिए जो है इन्होंने गुलाम वंश की जो है नींव को रखा। दिल्ली सल्तनत लगभग 320 सालों तक चला था, यानी 1206 से लेकर 1526 तक यह शासन चला था। 1526 तक जो है दिल्ली सल्तनत में शासन व्यवस्था अलग-अलग वंशजों द्वारा चलाया गया। इस दौरान दिल्ली को राजधानी बनाकर कई मुस्लिम वंशजों ने भारत पर शासन किया। यानी 1206 से लेकर 1526 तक दिल्ली सल्तनत के दौरान कई मुस्लिम शासकों ने दिल्ली को अपनी राजधानी बनाया और यहाँ पर शासन व्यवस्था को चलाया। दिल्ली सल्तनत में कौन-कौन से वंशज प्रमुख थे, तो जैसे कि हो गया गुलाम वंश, खिलजी वंश, तुगलक वंश, सैयद वंश और लोदी वंश। ये सभी जो है प्रमुख वंश था। गुलाम वंश जो है इसलिए कहा गया कि इसमें जितने भी शासक होंगे, चाहे कुतुबुद्दीन ऐबक हो या कोई और शासक हो, वो सभी गुलाम होगा। इसी प्रकार से खिलजी वंश, तुगलक वंश और सैयद वंश ने यहाँ पर शासन व्यवस्था को चलाया। और जो अंतिम वंशज था वो था लोदी वंश। लोदी वंश का जो है सत्ता कब समाप्त होता है, तो जब दिल्ली पर जो है 1526 ईस्वी में बाबर द्वारा हमला कर दिया जाता है, आक्रमण कर दिया जाता है, तो इस दौरान जो है दिल्ली पर लोदी वंश का शासक इब्राहिम लोदी का शासन व्यवस्था स्थापित था। यहाँ पर इब्राहिम लोदी और बाबर के बीच जो है 1526 में फर्स्ट पानीपत का वार होगा और इस युद्ध में जो है बाबर ने इब्राहिम लोदी को हरा दिया। जब पानीपत के प्रथम युद्ध में इब्राहिम लोदी बाबर से हार जाता है, जिसके परिणाम स्वरूप जो है भारत में मुगल साम्राज्य की नींव पड़ी। तो इस प्रकार से जो है दिल्ली सल्तनत के बाद भारत में मुगल साम्राज्य की नींव बाबर ने रख दी।
अब जानते हैं कि आखिर दिल्ली सल्तनत का पतन किस प्रकार से हुआ था। इसके तो एक कारण थे नहीं, एक से अनेक कारण थे। तो वही है, नेक्स्ट आपको हेडिंग डालना है, दिल्ली सल्तनत के पतन के कारण। मैं आपको ज्यादा अगर डिटेल्स में समझाऊंगा तो काफी समय लग सकता है, इसीलिए मैं आपको उतना ही समझा रहा हूँ जितना आपको आवश्यकता है। दिल्ली सल्तनत के पीछे जो है कई कारण थे जो कुछ बिंदुओं द्वारा समझा जा सकता है। तो इसमें क्या-क्या कारण थे इसको हम लोग देखते हैं। कारण में जो हम लोग पांच छह कारण बता देंगे और इस प्रकार से हमारा जो उत्तर है वो कंप्लीट हो जाएगा। मेरे दोस्तों, मेरे भाइयों, मैं आपको ये यकीन दिलाता हूँ कि जिस प्रकार से हमने आंसर को लिखा है, आप अगर इसी फॉर्मेट में आंसर को लिखते हैं तो आपके जो है एग्जाम में बहुत ही अच्छे मार्क्स आएंगे। तो आप इसी फॉर्मेट को अपनाएं। पहला जो कारण था वो था सिंहासन को लेकर संघर्ष। दिल्ली सल्तनत में विभिन्न वंशजों के बीच जो है सत्ता के लिए लगातार संघर्ष चल रहा था। इसमें जितने भी वंशज होंगे, चाहे तुगलक वंश हो, खिलजी वंश हो, सैयद वंश हो, ये सभी शासक जो है दूसरे शासक को सत्ता से हटाना चाहेगा और खुद अपनी शासन व्यवस्था को स्थापित करना चाहेगा। तो इसीलिए जो है इन शासकों के बीच, इन वंशजों के बीच जो है सत्ता को लेकर संघर्ष होगा और अपनी सत्ता को प्राप्त करने के लिए हर संभव प्रयास करेगा, चाहे युद्ध हो, कूटनीति हो या धोखा हो, हर चीजों का सहारा लेगा ताकि वह जो है दिल्ली में अपनी साम्राज्य को स्थापित कर सके। इस राजनीतिक संघर्षों ने साम्राज्य को कमजोर बना दिया। जब आपस में साम्राज्य के अंदर बार-बार संघर्ष होता है तो ऐसे स्थिति में उनका साम्राज्य कमजोर हो जाता है और जो इसका दुश्मन होगा बाहरी राज्य का, वो इनके राज्य पर हमला कर देगा और इनसे जो है सत्ता छीन लेगा। इतना ही नहीं, शक्तिशाली अमीर और नवाब अक्सर शासकों को नियंत्रित करने के लिए कोशिश करता था और अपने स्वार्थ के लिए कभी-कभी अयोग्य व्यक्ति को शासक बना देता था ताकि ये अमीर और नवाब उन पर अपना नियंत्रण स्थापित कर सके। इसका मतलब ये है कि यहाँ पर जो अमीर और नवाब था उसका बहुत महत्वपूर्ण योगदान था। ये प्रयास करता था कि जो कमजोर शासक है उनको जो है सत्ता पर बैठाया जाए। इनसे इनको लाभ क्या था, तो अगर ये कमजोर शासक को सत्ता पर बैठाएगा तो ऐसे स्थिति में वह जो है उन पर नियंत्रण रख सकेगा। लेकिन अगर शक्तिशाली शासक को बैठा देगा सत्ता पर तो वो शक्तिशाली शासक इन अमीर और नवाबों के बातों को नहीं मानेगा, इनके नियंत्रण में नहीं रहेगा। इसीलिए जो है ये अमीर और नवाब सत्ता के लालच में अपने लाभ के लिए जो है जो अयोग्य शासक था उनको जो है शासक बना देता था, जो इनके पतन के पीछे एक महत्वपूर्ण कारण माना जाता है। दूसरा जो कारण था वो है धार्मिक टकराव। दिल्ली सल्तनत के शासनकाल में हिंदू और मुस्लिम धर्मों के बीच लगातार टकराव होता रहा।
दिल्ली सल्तनत के दौरान जो है हिंदू और मुसलमानों के बीच लगातार संघर्ष हो रहा था। इसके पीछे कारण क्या था? कुछ मुस्लिम शासक काफी उदार थे तो कुछ धार्मिक कट्टर थे, जिसके कारण हिंदुओं पर जो है लगातार अत्याचार कर रहा था, जैसे कि मंदिर को तोड़ देता था, उन पर जजिया कर लगा दिया गया था। जजिया कर का मतलब होता है एक ऐसा टैक्स जो गैर मुस्लिम होता था, जो मुस्लिम नहीं होता था, उनको देना होता था। और जजिया कर लगाने के पीछे उद्देश्य ये था कि जो जजिया टैक्स नहीं देना चाहता है वो मुस्लिम धर्म को स्वीकार कर ले, यही इनके पीछे उद्देश्य था। इससे हिंदू समुदायों में असंतोष बढ़ गई और उन्होंने विद्रोह किया। इसके अलावा अल्पसंख्यक धर्मों के लोगों को भी कई तरह के अत्याचार सहने पड़े। उदाहरण के लिए जो जैन और बौद्ध धर्म था, उन समुदायों पर भी जजिया टैक्स लगाया गया और उनके मंदिरों को तोड़ा गया, ताकि अधिक से अधिक जैन धर्म के लोग और बौद्ध धर्म के लोग मुस्लिम धर्म को स्वीकार कर ले, और जो मुस्लिम धर्म को स्वीकार करता था उनको जजिया नामक टैक्स नहीं देना पड़ता था। तो इस प्रकार से दिल्ली सल्तनत के पतन का दूसरा जो प्रमुख कारण था वो था धार्मिक टकराव। तीसरा जो है वो है आर्थिक असंतुलन। थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि आपको इस वीडियो के बाद कोई वीडियो नहीं देखना होगा। वीडियो थोड़ा लंबा हो सकता है, लेकिन मैं आपको यकीन दिलाता हूं कि केवल इस वीडियो को देखने के बाद आपको कोई कंफ्यूजन नहीं रहेगा, आप आसानी से एग्जाम में अच्छे से लिख सकते हो। तीसरा जो पॉइंट है वो है आर्थिक असंतुलन और कुशासन। किसानों पर बहुत अधिक कर लगाए जाते थे, क्योंकि इक्ता प्रथा के तहत भूमि को सैनिकों के वेतन के रूप में दी जाती थी। धीरे धीरे सुल्तानों के पास भूमि की कमी होने लगी, जिसके कारण अब सुल्तान अपने अधिकारियों को वेतन के रूप में भूमि के स्थान पर नगद राशि देने लगे। इसका मतलब ये है कि शासकों द्वारा सैनिकों का जो वेतन देना होता था, जो अधिकारियों का वेतन देना होता था, नगद वेतन नहीं देता था, कुछ भूमि के क्षेत्र को दे देता था और उस भूमि के क्षेत्र से ही जो सेनापति होता था वो खुद वेतन रखता था और उससे बचत करके अपने अन्य अधिकारियों को भी वेतन देता था। लेकिन जब इनके पास भूमि कम होने लगा तो ऐसी स्थिति में जो है धीरे धीरे इन्होंने नगद राशि देना प्रारंभ कर दिया, क्योंकि जब इनके पास भूमि रहेगा ही नहीं तो अपने सैनिकों को क्या देगा वेतन के रूप में भूमि। जब यहाँ पर सैनिकों को नगद राशि देने लगा तो ऐसी स्थिति में किसानों पर अधिक टैक्स को लगा दिया। अगर अधिक टैक्स को नहीं लगाएगा तो जो है सैनिकों अधिकारियों को राजा कैसे दे पाएगा वेतन। इसलिए यहाँ पर किसानों पर बहुत ज़्यादा अत्याचार किया जाने लगा। इसीलिए किसानों से जो है ज़्यादा से ज़्यादा टैक्स वसूला गया, जिससे उनकी आर्थिक स्थिति अत्यंत खराब हो गई। इसके अलावा सुल्तान के अधिकारी जनता से घूस भी लेता था और उनका शोषण भी करता था। इस तरह से भ्रष्टाचार ने सरकार की आय को कम किया और जनता की आर्थिक स्थिति को बिगाड़ा। एक तरफ तो यहाँ पर किसानों पर अधिक टैक्स लगा दिया गया था, दूसरी तरफ किसानों को कहता था कि अगर तुम्हें राज्यकोष में टैक्स को जमा नहीं करवाना है तो हमको जो है इतना तुम राशि दो, मैं तुम्हारा टैक्स माफ करवा दूंगा। इस प्रकार से कई किसानों से ठग लेता था पैसा, उनका शोषण करता था। और जब उनके अधिकारी भ्रष्ट हो गया तो यहाँ पर राजाओं का जो आय था उसमें कमी आई। जब आय में कमी आई तो ऐसे में जो है उसकी आर्थिक स्थिति बिगड़ने लगी और इस प्रकार से आर्थिक असंतुलन और कुशासन दिल्ली सल्तनत के पतन का एक प्रमुख कारण माना जाता है। चौथा जो है वो आंतरिक विद्रोह और असंतोष। विभिन्न प्रांतों में स्थानीय शासकों ने विद्रोह किया और स्वतंत्रता की घोषणा की, जिससे सल्तनत का नियंत्रण कमजोर हो गया। भारी कराधान यानी टैक्स और प्रशासनिक अत्याचारों के कारण जनता में असंतोष बढ़ा, जिससे विद्रोह और बगावतें हुई। उदाहरण के लिए दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य का उदय हुआ, जिससे दिल्ली सल्तनत की शक्ति को चुनौती दी गई। यानी कि इसमें यह कहा गया है कि जब स्थानीय शासकों ने दिल्ली सल्तनत पर विद्रोह कर दिया, विद्रोह क्यों किया? जब दिल्ली सल्तनत में शक्तिशाली शासक था तो उस दौरान जो है उन शक्तिशाली शासकों द्वारा अपने आसपास के जितने भी क्षेत्र थे उन क्षेत्रों पर कब्जा कर लिया। जब यहाँ पर दिल्ली सल्तनत में कमजोर शासक आया तो उन कमजोर शासक के खिलाफ इन सभी क्षेत्रीय शासकों ने मिलकर हमला कर दिया और इस प्रकार से इनके शक्ति को कमजोर कर दिया। इतना ही नहीं, जब जनता से अधिक टैक्स लिया जाता था, किसानों से अधिक टैक्स लिया जाता था, तो ऐसे स्थिति में यहाँ की जो जनता थी दिल्ली सल्तनत के शासन व्यवस्था से असंतुष्ट थी, जिसके कारण जो है इन्होंने मिलकर बगावत की। जैसे कि दक्षिण भारत में विजयनगर साम्राज्य द्वारा इस पर हमला किया गया और इस प्रकार से दिल्ली सल्तनत को चुनौती दी गई। नेक्स्ट पॉइंट आपको बनाना है सैन्य कमजोरी और तकनीकी पिछड़ापन। सेना अच्छी तरह से संगठित नहीं थी और उसके पास आधुनिक हथियार भी नहीं थे। सेना में विभिन्न गुट और विवाद थे, जिससे उसकी सैन्य शक्ति कमजोर पड़ गई। इसके अलावा अन्य देशों की तुलना में भारत तकनीकी रूप में पिछड़ा हुआ था। भारत के पास आधुनिक हथियार न होने के कारण ही यह माना जाता है कि जो बाबर था उन्होंने इस पर हमला किया और उस समय जो है बाबर ने तोप का प्रयोग किया युद्ध में, जिसके कारण दिल्ली सल्तनत में इब्राहिम लोदी का पानीपत का प्रथम युद्ध में पराजय होता है। वही कहा जाता है कि दिल्ली सल्तनत में जो है सेना संगठित नहीं थी, ना ही इनके पास जो है आधुनिक हथियार था। सेनाओं के बीच जो है तरह तरह के गुट बट गए थे और उन गुटों के बीच वापसी विवाद था। एक गुट के सैनिक दूसरे गुट के सैनिकों को देखना तक नहीं चाहते थे, जिसके कारण उनके सैन्य शक्ति कमजोर पड़ गई। और जब सैन्य शक्ति कमजोर पड़ गई एक तरफ, दूसरी तरफ इनके पास कोई आधुनिक हथियार नहीं था, ना ही इनके पास कोई युद्ध तकनीक था। यही कारण है कि यह जो है विदेशी आक्रमणकारियों का मुकाबला नहीं कर सका। जैसे कि पानीपत का प्रथम युद्ध में मुगलों ने तोपखाने और बंदूकों का उपयोग किया और इनके पास जो है आधुनिक हथियार नहीं था। तलवार और भाला कब तक टिकता, तोप के सामने और बंदूक के सामने। इसीलिए जो है बाबर के बहुत कम सैनिकों ने दिल्ली सल्तनत के अंतिम शासक इब्राहिम लोदी को पराजित कर दिया। जबकि सल्तनत की जो सेना थी पारंपरिक युद्ध तकनीकों पर बेसिकली निर्भर थी, जिससे वह आधुनिक युद्ध तकनीकों के सामने जो है कमजोर पड़ गया। आधुनिक तकनीक का जब प्रयोग किया गया, तोप का, बारूद का, बंदूक का, तो ऐसे स्थिति में उनके सैनिक जो है कमजोर पड़ गया, उसका सामना ही नहीं कर सका। इस तरह से बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच पहली पानीपत के युद्ध में इब्राहिम लोदी को हार का सामना करना पड़ता है। तो आधुनिक तकनीक के कारण भी दिल्ली सल्तनत के पतन का एक कारण माना जाता है। छठा और अंतिम पॉइंट है विदेशी आक्रमण और कमजोर सीमाएं। विदेशी आक्रमण था, इसके अलावा इनकी जो सीमाएं थी वो कमजोर थी, जिसके कारण भी दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ। मंगोलों ने भारत पर कई बार आक्रमण किया। मंगोल भारत पर आक्रमण क्यों करता था? ताकि भारत से अत्यधिक मात्रा में धन को लूट सके और देश को काफी नुकसान पहुंचाया। मंगोलों ने दिल्ली सल्तनत की सेना को पराजित किया और दिल्ली को लूटा। पश्चिम एशिया से भी कई बार आक्रमण हुए, जिससे साम्राज्य की सीमाएं कमजोर हो गई। आनी चाहे मंगोल हो चाहे अफगानी हो, वह सभी जो है बार बार भारत पर आक्रमण करता था। इससे पीछे उद्देश्य क्या था? उन्होंने यह सुन रखा था कि भारत जो सोने की चिड़िया कही जाती है, वहां पर मंदिरों में अत्यधिक मात्रा में सोने चांदी है, इसीलिए यह जो है बार बार भारत में जो है अधिकतर मंदिरों पर हमला करता था, वहां से सोने चांदी को लूटता था और फिर वापस चला जाता था। तो इस प्रकार से मंगोलों द्वारा, अफगानियों द्वारा भारत में बार बार आक्रमण किया गया, जिसके कारण इनकी जो सीमाएं थी वो कमजोर पड़ने लगी। और इस प्रकार से दिल्ली सल्तनत के पीछे विदेशी आक्रमण और कमजोर सीमाओं को भी माना जाता है। और अंतिम में आपको निष्कर्ष जरूर लिखना है। उपर्युक्त तथ्यों के आधार पर हम यह कह सकते हैं कि दिल्ली सल्तनत के पतन के पीछे कारण क्या था? तो अयोग्य उत्तराधिकारी का होना, धार्मिक टकराव, आर्थिक नीति, सैनिक कमजोरी और मुगल आक्रमण प्रमुख थे। तो ये सभी कारण था जिसके कारण दिल्ली सल्तनत का पतन हुआ, जिसने दिल्ली सल्तनत को कमजोर बना दिया और अंततः इसका पतन हो गया। तो इस प्रकार से आपको पूरा आंसर लिखना है। हमने लगभग 400 शब्दों में आपको आंसर करवा दिया है। आपको अगर 15 मार्क्स का पूछा जाता है तो आपको वहां पर 300 से 350 शब्दों में लिखना होता है। और मैं उम्मीद करूंगा कि ये आपको वीडियो पसंद आया होगा। आप अगर हमसे सभी प्रश्नों का उत्तर चाहते हैं तो अधिक से अधिक लोग कमेंट करें, नेक्स्ट वीडियो किस प्रश्न का बनाया जाए। तो आज के लिए इतना ही। मैं आप लोगों से बहुत जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।